सभी दर्शकों को हमारी ओर से नमस्ते। Ayush प्रोग्राम में आप लोगों का हम स्वागत करते हैं। दर्शकों, Ayush प्रोग्राम जो है ये हमेशा हम आयुर्वेद से संबंधी बातें करते हैं, बीमारी पर बातें करते हैं और आज का ये कार्यक्रम हम लॉन्ग माउंटेन से प्रस्तुत कर रहे हैं। हमारे बहुत सारे जो मेहमान हैं आए हुए हैं, डॉक्टर से बात करना चाह रहे हैं, प्रोग्राम में भाग लेना चाहते हैं, तो बहुत अच्छा लग रहा है, इन लोगों का साथ है। दर्शकों, आज हम बात करेंगे दिल पर। दिल जो है हमारे शरीर का एक बहुत महत्वपूर्ण अंग है और ऐसा एक अंग है जो कार्डियोवास्कुलर सिस्टम में जो है ये उसका बहुत बड़ा काम है। और हमारे शरीर में जब कहते हैं दिल धड़कता है तो ज़िंदा है, और जैसे दिल धड़कना बंद हो जाता है तो जीवन लीला ही समाप्त हो जाती है। तो इसलिए आज हमारा जो विषय है दिल पर है, हृदय रोग पर है। और हृदय रोग कैसे हो जाती है, उम, इसका बचाव कैसे किया जाता है, अगर बीमार हो गए तो क्या करना चाहिए, इन सब पर आज चर्चा करेंगे। और हमारे साथ डॉक्टर ईश शर्मा जी हैं, उनसे आप परिचित हैं, तो डॉक्टर जी से हम मिलवाएंगे और डॉक्टर जी हमारे प्रश्नों का जवाब देंगे। और साथ में हमारे जो मेहमान आए हुए हैं उन लोगों के भी प्रश्न है, डॉक्टर जी उनका जवाब देंगे, समाधान बताएंगे। तो डॉक्टर जी हमारी ओर से नमस्कार, आपका बहुत स्वागत करते हैं डॉक्टर जी आज के इस प्रोग्राम में। डॉक्टर जी, हृदय के बारे में जब बात करते हैं और अ, केवल मॉरिशस में ही नहीं, क- विदेशों में वर्ल्ड वाइड बहुत लोग इससे ग्रसित हैं। तो डॉक्टर जी हम ये जानना चाहेंगे, सबसे पहले आगे बढ़ने से पहले, दिल की बीमारी पर बात करने से पहले, ये दिल जो है उसका आकार कैसा है, वज़न कैसा है, कुछ इस पर थोड़ा सा आप बताएं।
जो हमारा दिल है एक अडल्ट मेल में इसका वज़न करीब करीब 350 ग्राम्स 350 ग्राम रहता है। और अगर आप अपनी हाथ की मुट्ठी को बंद कर लेंगे तो इस प्रकार का इसका शेप एंड साइज़ रहता है। इसके अंदर चार चैम्बर रहते हैं, तो दो लेफ्ट में, दो राइट में। राइट वाले चैम्बर्स में इम्प्योर ब्लड रहता है जो हमारी बॉडी से वापस आता है। ये ब्लू वेन्स हैं, इनके थ्रू सारा ब्लड आकर लेफ्ट में जाता है, वहाँ से लंग्स में जाता है, ऑक्सीजन लेता है। इसका ये ब्लू कलर ख़त्म हो जाता है, ब्राइट रेड हो जाता है। वहाँ से आ जाता है लेफ्ट चैम्बर्स में। लेफ्ट में दो चैम्बर्स है उस, तो लेफ्ट में प्योर ब्लड, राइट में इम्प्योर ब्लड। और लेफ्ट से फिर वो पूरी बॉडी में जाकर हमारे हर सेल को ऑक्सीजन सप्लाई करता है। एक मिनट में ये seventy to seventy five times beat करता है, तो यानी कि एक सेकंड से भी कम टाइम में एक सर्कल पूरा करता है, एक साइकिल पूरा करता है। उसको बोलते हैं कार्डियक साइकिल। और इंटरेस्टिंगली आधा समय काम करता है, आधा समय आराम करता है। तो 0.8 सेकंड का जो साइकिल है तो उसमें 0.4 सेकंड जो हार्ट है वो आराम करता है और 0.4 सेकंड्स काम करता है। और ऐसा जीवन के आरंभ से फीटल लाइफ में शुरू हो जाता है। और जैसा आपने बताया कि जब हृदय गति रुक जाती है तो मृत्यु का एक सूचक होती है, इंपॉर्टेंट सूच इंडिकेटर होती है डेथ का।
और काम जो इसका है एक पंप की तरह निरंतर पंप करते रहना और ऑक्सीजनेटेड ब्लड को हर सेल में पहुंचाना ब्लड प्रेशर के द्वारा, और डीऑक्सीजनेटेड जिसको हम इम्प्योर ब्लड बोलते हैं, जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा है, उसे रिसीव करना left right side of the heart में। तो ये हार्ट का स्ट्रक्चर, एनाटॉमी और फिजियोलॉजी है।
डॉक्टर जी, आपने बताया कि मेन जो उसका फंक्शन है वो खून को पूरे बॉडी में उसको संचार करता है और जो मैले खून है उसको फिर साफ होने के लिए कहाँ पर? फेफड़े में, लंग्स में भेजता है।
लंग्स लंग्स में, फेफड़े में भेजता है, वहाँ से वो खून ऑक्सीजन लेकर आता है और फिर वो लेफ्ट साइड में आ जाता है, वहाँ से पूरी बॉडी में जाता है।
हाँ जी। जी। और आपने बताया जो बच्चे का जो हृदय है वो बराबर वैसे ही होता है या छोटा होता है?
नहीं, बहुत छोटा होता है।
हाँ।
जो हम वज़न बोलते हैं, हमने बोला साढ़े तीन सौ ग्राम आपके हार्ट का वज़न है, वो अडल्ट मेल जिसका बॉडी वेट सेवेंटी किलो है।
अडल्ट का। अच्छा।
अब कोई व्यक्ति कम वेट का है, छोटा है, बच्चा है, तो सबका अलग अलग रहेगा। स्त्री है, पुरुष है, तो स्त्री में थोड़ा कम रहेगा। तो ये एक स्टैंडर्ड टर्मिनोलॉजी है कि कोई भी ऑर्गन का वेट जब बताते हैं तो सेवेंटी के जी मेल के बॉडी में उसका वेट ये होता है, तो 350 ग्राम्स उसका वेट एक आम आदमी में, एवरेज मेल में रहता है।
जी। जी। आयुर्वेद में क्या बताया गया है कि हम अपने बचपन से ही अपने हृदय को प्रोटेक्ट करें, इसके लिए क्या करना चाहिए?
जी, हृदय को प्रोटेक्ट करने के लिए हम चाहे आयुर्वेद को देखें, चाहे मॉडर्न रिसर्चेज इसको प्रूव करती हैं कि आपको दो भोजन में दो चीज़ों को कम करना है, तेल, घी और नमक। ये दोनों जितना कम करेंगे आपको लाभ कर रहेगा। तो आपने जैसा कि बताया कि जो हृदय रोग है वो दुनिया का number one cause of death है। मृत्यु का number one cause, number one कारण जो है पूरी दुनिया में वो हृदय रोग है। और हृदय के बीमार होने का एक प्रमुख कारण जो है वो है कोलेस्ट्रॉल का डिपॉजिट हो जाना, उसको बोलते हैं अथेरोस्क्लेरोसिस। पूरे नॉट ओनली हार्ट, पूरी बॉडी की लाइनिंग में कोलेस्टेरॉल जम जाता है। अब जब आपने बचपन की बात की तो ये 10-15 वर्ष की आयु से कोलेस्टेरॉल का हल्का हल्का डिपोजिशन फोम सेल के रूप में स्टार्ट हो जाता है। और
वो मतलब जैसे सोप का होता है, पानी में झाग, हाँ।
सोप का जैसे झाग रहता है, एग्जैक्टली वो अगर आप झाग का एग्जांपल देना चाहेंगे तो जो पेस्ट्री पर, केक पर जो क्रीम रहता है, जो आइसिंग ऑन द केक रहता है, क्रीम बोलते हैं जिसे, एग्जैक्टली वो चीज़ होती है जो कि पानी और तेल के मिश्रण से बनता है।
जी। जी जी। हाँ। जी।
वो झाग जैसी क्रीम 10-15 साल के बच्चे में आरंभ होती है डिपॉजिट होना और धीरे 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 कई वर्षों में वो बहुत ही कंडेंस हो जाती है, गाढ़ी हो जाती है और हार्ड हो जाती है। फिर जब आप 40, 50, 60 की आयु में पहुंचते हैं तब आपको कोलेस्ट्रॉल के रूप में आपको वो हृदय में ब्लड सर्कुलेशन में बाधा पहुंचाती है। तो इसलिए बचपन से ही आपको फिज़िकल एक्टिविटी अच्छे से रखना, वॉकिंग, जॉगिंग करना और तेल, घी और नमक कम खाना, स्ट्रेस कम लेना, एडिक्शन से बचना, योगासन करना, आउटडोर स्पोर्ट्स करना, ये सबसे आप अपने बचपन से ही अच्छी आदतों के द्वारा आप भविष्य में होने वाले हृदय रोग से बच सकते हैं।
डॉक्टर जी, हम जानते हैं कि अगर दिल को स्वस्थ रखना हो तो बचपन से ही खेल कूद, व्यायाम ये सब करना चाहिए। और हम जानते हैं ये सरकार जो है बहुत इस पर वो ज़्यादा बल दे रहे हैं कि बच्चों में स्कूल में प्री प्राइमरी या प्राइमरी स्कूल में बताएं कि बच्चों को कैसे एक्सरसाइज, फिज़िकल एक्सरसाइज करना चाहिए, ये सब दिखा रहे हैं, बता रहे हैं, तो ये बहुत अच्छी बात है। और हमारे जो बुज़ुर्ग हैं, जो ये इन लोगों को बराबर वैसे ही एक्सरसाइज करना चाहिए, जॉगिंग ये सब।
देखिए, इसमें विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO का एक एडवाइस है। उन्होंने बोला कि एक साधारण व्यक्ति को एक सप्ताह में 150 मिनट व्यायाम करना चाहिए। आप मान लें 20 मिनट एवरी डे।
चाहे जॉगिंग हो चाहे ब्रिस्क वॉकिंग ये सब।
जी हाँ, अभी आप अगर आपकी आयु कम है तो आप ज़्यादा काम कर सकते हैं, जॉगिंग कर सकते हैं, जिम कर सकते हैं, है ना, माउंटेन क्लाइंबिंग कर सकते हैं। लेकिन अगर आपकी आयु अधिक है तो वो 20 मिनट की जो आपकी एक्टिविटी है वो आपके हिसाब से रहेगी। आपके लिए हो सकता है कि आपकी आयु 70-80 वर्ष है तो आपके लिए थोड़ा वॉक करना, धीरे धीरे वॉक करना भी एक एक एक्सरसाइज हो गया। तो जो आपका शरीर, जो आपका स्वास्थ्य आपको परमिट करता है उतना ही करना है, ओवरडू नहीं करना, किसी और को देखकर नहीं करना कि मैं भी सत्तर वर्ष का हूँ, वो भी सत्तर वर्ष का है, वो तो इतना कुछ कर लेता है तो मैं भी वो करूँगा, ऐसा नहीं करना।
अपने बॉडी शरीर के हिसाब से।
अपनी बॉडी, अपने माइंड, अपनी बीमारी के हिसाब से, अपनी दवाइयों के हिसाब से डॉक्टर को पूछकर आपको अपना थोड़ा बहुत कम न्यूनाधिक शारीरिक व्यायाम करते रहना चाहिए।
डॉक्टर जी, कई प्रोग्राम्स में, पिछले प्रोग्राम्स में आपने बताया कि आयुर्वेद में आ, कोई बीमारी के लिए जो हर्ब्स है बहुत लाभदायक है, तो क्या हृदय रोग के लिए भी कुछ ऐसे हर्ब्स है, कैसे जो प्लांट्स हैं जो हृदय की बीमारी को रोक सकता है या उसको प्रिवेंट भी कर सकता है, कौन से ऐसी औषधि है?
हृदय के बारे में अगर हम लोग प्रिवेंटिव और क्यूरेटिव की बात करें तो हृदय रोग, high cholesterol, high blood pressure, इनसे बचने के लिए जो आयुर्वेदिक दवाइयाँ हैं उनमें सर्वोत्तम है त्रिफला और अर्जुन। अर्जुन की छाल। त्रिफला में हरड़, बहेड़ा, आंवला तीन प्रकार के फल आते हैं, तीनों बड़े पेड़ होते हैं, तो जिनमें आंवला थोड़ा छोटा पेड़ रहता है, बाकी दोनों पेड़ थोड़े बड़े रहते हैं। तो हरड़, बहेड़ा, आंवला ये हो गया त्रिफला।
त्रिफला ये पाउडर पा, ये मिलता है पाउडर?
इनको जी, ये आपके गवर्नमेंट आयुर्वेदा मेडिक्लिनिक्स में ये अवेलेबल है।
प्राप्त जी।
हम वही दवाइयाँ बताएंगे जो आपको गवर्नमेंट आयुर्वेदा मेडिक्लिनिक पर अवेलेबल हैं।
जी।
त्रिफला लेना है, अर्जुन है, त्रिकटु जो है ब्लैक पेपर है, वो एंटीकोगुलेंट का काम करता है और रक्त का थक्का नहीं जमने देता है।
ये ब्लैक पेपर जिसे हम जुपाव कहते हैं, जिसे अ, वो पाउडर रूप में?
जी, ब्लैक पेपर पाउडर रूप में।
जी।
और अर्जुन की छाल का काढ़ा बनाकर अर्जुन टी बोलते हैं, वो कोलेस्ट्रॉल को कम करती है, ब्लड प्रेशर को फ़ायदा करती है।
जी। ये अर्जुन टी जो आप बता रहे हैं, इसमें कैसे ये हम तैयार कर सकते हैं?
जी हाँ, आपको अर्जुन का पाउडर आपको आयुर्वेदा मेडिक्लिनिक पर मिलेगा।
ये अवेल जी।
और उसको आपको अपने डॉक्टर को पूछकर, आयुर्वेदा वैद्य को, आयुर्वेदा डॉक्टर को पूछकर कि ये अर्जुन की चाय कैसे बनानी है, या पाउडर लेना है, त्रिफला पाउडर लेना है, या रात को भिगो कर लेना है, वो आपको लेने का तरीका डॉक्टर बताएंगे। तो ये हृदय की जो औषधियाँ हैं, इनमें त्रिफला, ईसबगोल, अर्जुन, ब्लैक पेपर और हल्दी, ट्यूमेरिक, सिनेमॉन, गार्लिक, ये कुछ ऐसी घर घर में उपलब्ध जड़ी बूटियाँ और हर्ब्स हैं जो हृदय रोग में फ़ायदा करती हैं।
जैसे अभी आप बता रहे हैं हल्दी जो है, कुछ लोग दूध में वो एक चम्मच डालकर गर्म दूध में या पानी में डालकर लेते हैं, ये ठीक है?
जी हाँ, पानी में लेना ज़्यादा अच्छा है, दूध में भी ले सकते हैं, भोजन में भी मिला सकते हैं।
जी।
जो आप भोजन बना रहे हैं उसमें थोड़ा हल्दी अधिक डाल दीजिए ताकि पूरे परिवार को उसका प्रोटेक्शन मिल जाएगा। एक बात मैं यहाँ पर कहना चाहूँगा, जब हम इतनी एडवाइस देते हैं, आपको हर्ब्स का बताते हैं और एक्सरसाइज का बताते हैं, तो लेकिन इस एडवाइस के बाद में आपको दो बातों का हम आपको डिस्क्लेमर, प्रिकॉशन बोलना चाहेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट है आपको अपनी कोई भी दवा को कम ज़्यादा नहीं करना। अगर आपकी दवाइयाँ चल रही हैं, कार्डियोलॉजिस्ट ने आपको दवाइयाँ दी हैं, आपको लगेगा अब तो हमने हल्दी का सुन लिया, अर्जुन की छाल ले आए, तो वो दवाइयाँ कम कर दो, बंद कर दो, वो नहीं करना। अपनी रेगुलर दवाइयों में आपको कोई बदलाव नहीं करना है बिना डॉक्टर को पूछे। और आयुर्वेदिक दवाइयाँ भी जो लेनी है वो सेल्फ मेडिकेशन नहीं करना, वो भी आपको आयुर्वेदा डॉक्टर को पूछकर कि मेरी ये प्रॉब्लम है, मेरा ये ब्लड प्रेशर है, ये मेरा कोलेस्टेरॉल है, ये मेरी दवाइयाँ चल रही हैं, इनके साथ में मैं अर्जुन, ब्लैक पेपर, त्रिफला, ईसबगोल, सिनेमॉन या गार्लिक कैसे इनको सेट करूँगा, तो ही आपको अच्छा लाभ मिलेगा। सेल्फ मेडिकेशन चाहे आयुर्वेदिक दवा हो चाहे मॉडर्न मेडिसिन हो, सेल्फ मेडिकेशन उसमें टेम्पर करना दवाइयों को कम ज़्यादा कर देना ये खतरनाक हो सकता है।
मतलब कि अपने आप से कुछ दवाई ना ज़्यादा ले ना कम, लेकिन जैसे डॉक्टर ने बताया वैसे ही दवाई लेनी चाहिए और इसके अलावा पूछे कि और क्या ले सकते हैं औषधि।
जी जी, आपका जो कार्डियोलॉजिस्ट है वो जो आपको दवाइयाँ दे रहा है वैसे ही लें।
हाँ। वो लेना और आयुर्वेद डॉक्टर जो है।
आयुर्वेदिक डॉक्टर को पूछकर आयुर्वेदिक दवाइयाँ ये कैसे लेना है, कितना लेना है, वो सब उसी हिसाब से लेना है, बिना एडवाइस के नहीं लेना है।
जी। जी।
डॉक्टर जी, हमें कैसे पता चलेगा कि हमें दिल की बीमारी हो रही है?
ये बड़ा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, हम पहचानेंगे कैसे? क्योंकि आजकल दिल की बीमारियां बहुत कम आयु में होने लग गई हैं। आजकल दुर्भाग्यवश 20, 20, 25, 30 साल के लोगों में भी दिल के रोग आने लग गए हैं। पहचानने के दो प्रमुख लक्षण हैं। सबसे पहला लक्षण है जो कि कभी-कभी रोगी जिसको इग्नोर कर देता है, वो है एक्सर्शनल डिस्निया, चलने पर सांस फूलना। अगर आपका चलने पर सांस फूलने लग गया तो आपको पता है कि यही डिस्टेंस मैं पिछले 10, 20, 30, 40 वर्षों से चलता आ रहा हूँ, मेरे घर में इतनी सीढ़ियाँ हैं, मैं ऑफिस जाता हूँ, मार्केट जाता हूँ, तो इतना चलने पर मुझे पहले तो सांस नहीं फूलता था, आजकल मेरा सांस भर जाता है, सांस चढ़ जाता है, मुझे ब्रेथलेसनेस हो जाती है वही डिस्टेंस चलने पर। तो ये Heart Disease को इंडिकेट करता है। ऐसे में आपको हार्ट के डॉक्टर को जाकर मिलना है कि मुझे चलने पर सांस चल चढ़ जाता है तो मुझे मेरा हार्ट का चेक कीजिए, तो आपको पता चलेगा। ये तो पहला लक्षण है। जो दूसरा लक्षण है जो कि ज़्यादा क्लासिकल है, जिसको, जिसको लोग पहचानते हैं, जब आपको हृदय का एक रोग आ गया, आपको एंजाइना पेक्टोरिस जिसको चेस्ट पेन बोलते हैं, या एक बड़ा जिसको हार्ट अटैक बोलते हैं, मायोकार्डियल इन्फार्क्शन, जब वही आ गया तब तो क्लियर कट हार्ट में बहुत तेज़ पेन रहेगा। आपको लेफ्ट साइड में पेन रहेगा, वो पेन आपके लेफ्ट आर्म में जाएगा, आपको ऊपर नेक में जाएगा, लोअर जॉ में जाएगा, पेट में, मतलब हृदय से दर्द निकलकर सब तरफ फैलेगा। वो तो लक्षण तब आएगा जब आपको बड़ी बीमारी आ गई है ना, आपको आ, तब तो आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना ही पड़ेगा। लेकिन जो पहले, इसके पहले जो लक्षण आ रहा था सांस चढ़ने का, उसे रोगी इग्नोर कर देता है। वो थोड़ा आराम करता है, थोड़ा रुक रुक कर चलता है तो ठीक रहता है, तो वो ध्यान नहीं दे पाता और बीमारी बढ़ती जाती है। तो चलने पर अगर आपका सांस भर जाता है जल्दी पहले के मुकाबले, तो आपको हृदय के डॉक्टर को दिखाना चाहिए।
डॉक्टर जी, तनाव से कितना बीमारी बढ़ते हैं?
देखिए, आयुर्वेद ने वर्षों, 5000 वर्ष पहले बोला विषादो रोग वर्धना नाम, यानी कि जो स्ट्रेस है वो हर प्रकार के रोग को बढ़ा देता है, हर बीमारी को पैदा कर देता है, हर बीमारी को और अधिक खराब कर देता है। तनाव से बचना है। और आज हृदय रोग की बात हो रही है तो हृदय रोग में तनाव का बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि जब हम तनाव में रहेंगे तो हमारे स्ट्रेस हार्मोन्स अधिक मात्रा में बनेंगे, हमारे ब्लड में अधिक मात्रा में आएंगे। सबसे इंपॉर्टेंट है एड्रेनालिन। एड्रेनालिन अगर हमारे जब ब्लड में आएगा तो वो ब्लड प्रेशर को बढ़ाएगा और हमारी हार्ट रेट को तेज़ करेगा। तो प्रेशर बढ़ने से और हार्ट का रेट बढ़ने से, उसकी स्पीड बढ़ने से हृदय जल्दी थक जाएगा। तो तनाव अगर आप अधिक लेते हैं तो आपको हृदय रोग और ख़राब होगा और बाकी भी सब प्रकार के रोगों के पैदा होने का रिस्क है।
ये एक्सरसाइज से क्या लाभ होता है?
जी हाँ, एक्सरसाइज का बहुत लाभ है। जो हमारे आ, काफ मसल्स होती हैं, हमारे नीज़ के नीचे जो पीछे मसल्स हैं, जो मोटी मसल्स हैं जिनको काफ मसल बोलते हैं, तो सोलियल और गैस्ट्रोकनीमियस दो मसल्स रहती हैं, इनको हम लोग मिनी हार्ट बोल सकते हैं, छोटा दिल बोल सकते हैं। तो इसलिए हार्ट की बीमारी में सबसे अच्छी एक्सरसाइज है कि आपके पैर चलते रहें। अब आप चाहे स्विमिंग कीजिए, चाहे वॉकिंग कीजिए, जॉगिंग कीजिए, अगर आप बैठे-बैठे एक्सरसाइज कर रहे हैं, वेट लिफ्टिंग कर रहे हैं, आपका ऊपर का पार्ट चल रहा है, वो उतना फ़ायदा नहीं करेगा। जितने आपके पैर चलेंगे उतना आपका दिल हेल्दी रहेगा। कैसे? जब आपके पैर चलते हैं तो ये दो बड़ी पावरफुल मसल्स हैं, काफ मसल्स, जो कि दोनों पैरों में चार मसल्स होती हैं, ये ब्लड को ऊपर को पंप करती हैं। तो जो पूरी बॉडी का पैरों पैरों में हमारे 50 परसेंट ब्लड रहता है, तो 50 परसेंट ब्लड को हार्ट में पहुंचाना अच्छे से, वो ये दो मसल्स का काम है, काफ मसल्स का। इसलिए पैरों का अधिकाधिक प्रयोग कीजिए, खूब चलिए, जो आपको आपका शरीर अलाउ करता है, आपका स्वास्थ्य अलाउ करता है, सीढ़ियाँ चढ़ना, आप यंग हैं तो स्किपिंग करना, आउटडोर गेम्स खेलना, बैडमिंटन बेस्ट है, जॉगिंग करना, वॉकिंग करना, जो भी आपकी आयु परमिट करती है, ये बहुत फ़ायदा करता है।
डॉक्टर जी जिसको दिल का बीमारी हो गया है तो खाने पीने में कौन सी परहेज करना चाहिए?
जी हाँ, जो भोजन है वो आयुर्वेद ने बोला कि भोजन महाभैषज है, यानी कि सबसे बड़ी दवाई है। तो नॉट ओनली बीमार होने के बाद में, एज ए प्रिवेंशन, बीमारी से बचने के लिए भी आपको भोजन पर बहुत ध्यान देना पड़ेगा। अगर हृदय रोग हो गया या नहीं हुआ तो अगर आपके परिवार में हृदय रोग का इतिहास है, हिस्ट्री है, फैमिली हिस्ट्री बोलते हैं, आपके पहले आपके पूर्वजों को, आपके बड़े बड़ों को घर में हृदय रोग रहा है, तो इसका मतलब आप भी उसी ग्रुप में आते हैं, आप हाई रिस्क ग्रुप में आ सकते हैं। तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको जैसा मैंने पहले बताया, दो चीज़ों को कम करना पड़ेगा, नमक और फैट। तेल, घी और बटर, चीज़, जो भी फैट वाली चीज़ें हैं, नॉट ओनली डिब्बा बंद फैट, लेकिन जो फैटी सीड्स हैं, जैसे मूंगफली हो गया, तिल हो गया, आमंड हो गए, जिनमें बहुत तेल है, जिनमें बहुत तेल है, वो चीज़ें कम खाइए, तेल घी कम लीजिए, नमक कम लीजिए। और बहुत इंपॉर्टेंट, आजकल लोग पानी कम पीते हैं। पानी कम पीने से शरीर डिटॉक्स नहीं हो पाता। आपके सेल में से अच्छे से जितने सेल हैं आपके, उनमें से अच्छे से जो प्रदूषक तत्व हैं वो बाहर निकल नहीं पाते, तो पानी अधिक पीजिए। और कॉन्स्टिपेशन ना बने, आपका डाइजेशन ठीक रहे, क्योंकि जब आपको कॉन्स्टिपेशन बनेगा तो आपके पूरे पेट में प्रेशर बहुत अधिक रहेगा। प्रेशर अधिक रहेगा तो यहाँ से बड़े-बड़े ब्लड वेसल निकलते हैं, जिनमें आ, हमारा एब्डोमिनल एओर्टा और वेना कावा आते हैं, जो बहुत बड़े वेसल्स हैं, बहुत बड़ी खून की नलियां हैं। तो जब पेट में प्रेशर बढ़ेगा तो वो दोनों बड़ी-बड़ी नलियां भी प्रेस हो जाएंगी, दब जाएंगी।
जब हार्ट अटैक हो रहा है तो कैसे पता चलेगा कि क्या लक्षण है?
अभी जैसा कि हमने बताया कि हमारे दिल में तीन मेन आर्टरी रहती हैं और वो आर्टरी पूरे हार्ट को ब्लड सप्लाई करती हैं, क्योंकि हार्ट तो, दिल तो पूरी बॉडी को ब्लड दे रहा है, लेकिन उसको भी तो ब्लड सप्लाई चाहिए। जैसे आपका किचन में जो कुक है वो पूरी बारात के लिए भोजन बना रहा है, पर उसको भी तो खाना खाना है, उसको भी तो भूख लगती है। ऐसे ही सबसे पहले दिल अपने लिए ब्लड सप्लाई लेता है तीन आर्टरी के द्वारा। तो तीन आर्टरी हैं, लेफ्ट एंटीरियर डिसेंडिंग है जो कि हमारे हार्ट का लेफ्ट हैंड का नीचे वाला जो चैम्बर है, चार चैम्बर मैंने बताया आपको, चारों में से जो लेफ्ट साइड का नीचे वाला चैम्बर है वो अकेला 80% काम करता है हार्ट का, और बाकी तीनों चैम्बर मिलकर 20% काम करते हैं। तो वो लेफ्ट वेंट्रिकल को सप्लाई करने वाली जो आर्टरी है वो सबसे इंपॉर्टेंट है, लेफ्ट एंटीरियर डिसेंडिंग बोलते हैं, वो सबसे इंपॉर्टेंट है। तो उसमें अगर ब्लॉक आएगा तो बड़ा हार्ट अटैक आएगा, बाकी दोनों में ब्लॉक आएगा तो हार्ट अटैक छोटा आएगा, थोड़ा कंट्रोल में हो जाएगा। अब ये जो ब्लॉकेज आपने पूछा आर्टरी का, ये बहुत कम आयु से आरंभ हो जाता है। जैसे मैंने बताया आपको कि फोम सेल जो आइसिंग ऑन द केक रहता है, झाग जैसा सेल रहता है, वो 10-15 वर्ष की आयु में जमा होने लग जाता है।
कई लोगों को अचानक मृत्यु हो जाता है, ऐसा क्यों?
जैसा आपने पूछा कभी कभी हार्ट अटैक ऑन होने पर तुरंत मृत्यु हो जाती है। देखिए, जितना बड़ा ब्लॉकेज आया और जितना जल्दी से आपके दिल की आर्टरी रुक गई, उतना बड़ा हार्ट अटैक आएगा और उसको बोलते हैं कार्डियक अरेस्ट। हार्ट एकदम से बिल्कुल जैसे स्विच ऑफ हो जाता है, तो उस समय फिर जो है कुछ ही मिनटों में मृत्यु का मृत्यु की आशंका रहती है। और कुछ और भी कंडीशंस हैं जिनमें अक्यूट कार्डियक अरेस्ट आता है, अक्यूट हार्ट फेलियर होता है, विद इन मिनट्स हार्ट काम करना बंद कर देता है। वो होते हैं जैसे आ, कुछ हार्ट में गोली लग गया, चाकू लग गया, बिजली का झटका लग गया, पानी में डूब गए, होता है ना एक्सीडेंटल डेथ जो होती है, आपको एकदम से ब्रेन पर कोई बहुत तेज रोड एक्सीडेंट में चोट लगा, एक्सीडेंट हुआ या बिजली का झटका लगा और डेथ हो गया, उन सब में हार्ट एकदम काम करना बंद कर देता है, कार्डियक अरेस्ट तुरंत आता है, उसमें फिर प्राण नहीं बच पाते हैं, डॉक्टर के पास जाने का भी समय मिल नहीं पाता है।
डॉक्टर जी, जब हृदय में पिल डालते हैं, इसका मतलब क्या है और बाईपास का मतलब क्या है?
जब कोलेस्ट्रॉल जमा होने की वजह से आपके हार्ट की तीनों में से एक, दो या तीनों आर्टरी जब ब्लॉक हो जाती हैं और डॉक्टर आपको इकोकार्डियोग्राफी में देखता है कि आपके हार्ट की आर्टरीज जो है वो 99 परसेंट ब्लॉक हो गई हैं, 95 परसेंट ब्लॉक हो गई हैं, तब आपको जैसे पेन में रेजो रहता है, रेसो रहता है, एक स्प्रिंग रहता है, उस तरह का एक नॉन रिएक्टिव मेटल का और मटेरियल का स्प्रिंग आपके हार्ट में डाला जाता है। जितना लंबा ब्लॉकेज है उसके हिसाब से एक, दो या तीन स्टेंट आपके उस आर्टरी में डाले जाएंगे। अब जो स्प्रिंग है वो बंद आर्टरी को खोल देगा और उस स्प्रिंग के बीच में से ब्लड सप्लाई चलता रहेगा, तो उससे प्राण बच जाते हैं। एक ऑपरेशन रहता है bypass, coronary artery bypass graft. अगर आपकी एक लंबी आर्टरी ब्लॉक है और उसमें स्टेंट डालने का चांस नहीं है या और कई प्रॉब्लम्स हैं जो आपको स्टेंट अलाउ नहीं करती हैं, तो आपको शरीर के किसी और हिस्से में से, आपके थाई में से, आपके लेग में से एक वेन का टुकड़ा लेकर और उसे वहाँ पे ग्राफ्ट कर देते हैं। तो जो ब्लॉकेज है उसके पहले से आरंभ करके ब्लॉकेज के बाद तक एक नया ब्लड वेसल डाल देते हैं, बाईपास कर देते हैं, तो उसको बोलते हैं बाईपास ग्राफ्ट। ये दोनों सर्जरी जो है प्राण बचाने में लाभकर होती हैं। अगर किसी को डॉक्टर द्वारा बोला गया है तो उसे करवाना चाहिए, ये नहीं सोचना चाहिए कि उसे शक नहीं करना चाहिए कि मैं तो नहीं करवाऊंगा, क्या फ़ायदा होगा, उसने करवाया था, इसने करवाया था। आपको जो आपका डॉक्टर बोलेगा आपके फ़ायदे के लिए बोलेगा।
डॉक्टर जी बहुत धन्यवाद देते हैं आपको और हमें पूरी आशा है हमारे जो दर्शक हैं उन लोगों को काफ़ी जानकारी मिल गई होगी कि दिल की बीमारी कैसे होती है, क्या करना चाहिए, कैसे प्रिवेंटिव के रूप में भी आपने बताया, और हार्ट अटैक जो है ये कैसे होता है, क्या लक्षण से पता चले कि हार्ट अटैक होने वाला है। काफ़ी आपने जानकारी दी, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं। और हमें पूर्ण आशा है हमारे दर्शक जो है अपने हृदय को, अपने दिल को स्वस्थ रखेंगे और जो कुछ आपने बताया व्यायाम आदि इस पर अ, अमल करेंगे और अपने हृदय को ठीक रखेंगे। तो डॉक्टर जी बहुत धन्यवाद हमारी ओर से।
नमस्कार।
नमस्कार डॉक्टर जी।
धन्यवाद रत्नमाला जी, मुझे लगता है कि ये आपके दर्शकों के लिए और हमारे भाई बहनों के लिए लाभ कर रहा होगा और सभी को शुभकामनाएं देते हैं। हृदय रोग से आपका बचाव हो, आपके खान पान के द्वारा आप अपने आप को ज़्यादा स्वस्थ रख पाएँ, ऐसी हमारी शुभकामनाएं हैं। शुभ स्वास्थ्य। नमस्कार।
तो दर्शकों, आज हमने हृदय जो है, दिल जिसे कहते हैं, उस पर चर्चा हुई। ये दिल कैसा है, आकार कैसा है, उसका वज़न क्या है और ये कैसे बीमार हो जाती है, इस पर काफ़ी चर्चा हुई और कैसे उसको प्रिवेंट करें ताकि ना हो बीमारी। और साथ में हमारे जो मेहमान हैं, इन लोगों के भी कुछ ऐसे बहुत सुंदर प्रश्न इन लोगों ने किया, इन लोगों को बहुत धन्यवाद देते हैं। और यहाँ पर समाप्त कर रहे हैं Ayush प्रोग्राम। तो दर्शकों, आप भी कुछ प्रश्न पूछना चाहते हो तो ज़रूर हमारा जो ईमेल एड्रेस है आप नोट कीजिए और ज़रूर प्रश्न पूछिए। ज़रूर डॉक्टर जी आपके जो शंका है उसका समाधान देंगे। तो आज के लिए इतना काफ़ी, फिर मिलेंगे हमारी ओर से। सभी को नमस्ते।